Hello Everyone, Myself Ash Mufare and Welcome to O Digital Future YouTube Channel सबसे अलग है, चाहे वो YouTube के माध्यम से live conference प्रसारिथ कर सकते हैं, आप conference प्रसारिथ कर सकते हैं और उस प्रसारन को YouTube के माध्यम से साझा कर सकते हैं, बहुत सरल, बस connect करें, Google खाते से जुड़े और उपलब्द में से एक चुमे हिसाब किताब। श्री मुफारा द्वारा पहले ये घोशना की गई थी कि हमारे पास एकादिक यूट्यूब और गूगल खातों के लिए कई विकल्प होंगे प्रारम्व में हम केवल एक में ही ट्रांस्मिट कर पाएंगे जो पहले से ही काफी अच्छा है लेकिन निकट भविश्य में हमारे पास एकादिक और सीमिट गूगल खातों में ट्रांस्मिट करने की संभावना होगी ये वास्तव में एक महत्वपूर्ण लॉंच था ये अब हम सभी के उपयोग के लिए उपलब्ध है केवल उन लोगों के लिए जिन्होंने ओकनेक्ट भुकतान योजना खरी दी है ये हमुफ्त 14 दिवसिये परीक्षन संसकरन के लिए उपलब्ध नहीं है केवल लोगों द्वारा ओकी सदसिता लेने के बाद ही उपलब्ध है पैकेज कनेक्ट करें ओकनेक्ट अभी और भविश्य में इसके अलावा अन्य विशेशताय भी है जो प्रसारन के दोरान स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी जिसमें प्रसारन और स्क्रीन को उपलब्ध कराने का तरीका स्क्रीन पर प्रतिभागियों की संख्या की अनुमती देना प्रतिभागियों की संख्या को स्क्रीन पर बहतर धन्ग से वित्रित करना शामिल है हम विकल्ट चुन सकते हैं बोलने वाले प्रतिभागी पर ध्यान केंद्रित करने के लिए इसलिए बड़ी संख्या में नई सुविधाएं हैं जो स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं और अब हम सभी उनका उप्योग कर सकते हैं ये पिछले सप्ता बुधवार तक होने की उम्मीद थी लेकिन उन्हें आज लॉंच किया गया यह आट तारीख को होना था ये पंद्रा तारीख बुधवार को था और कमपनी के तक्नीकी कर्मचारियों द्वारा बहुत सारा काम किया गया है एसकोम फेराड ने बाद में खुलासा किया कि अगले शुक्रवार 17 नवंबर दो दिनों में लगभग सवा बारा बजे सयुक्त राज्य अमेरिका समय इसलिए लगभग साधे पांच बजे शाम सवा पांच बजे पुर्तगाल एक लाइट शो प्रसारित किया जाएगा बुर्च खलीफा दुबई में इसलिए बुर्च खलीफा पर इस प्रकाश प्रक्षेपन के बाद एक सम्मेलन भी हो सकता ह लेकिन ये 100% निश्चित नहीं है प्रकाश प्रक्षेपन ओकनेक्ट द्वारा भी किया जा सकता है आईए अधिक जानकारी के लिए प्रतीक्षा करें लेकिन क्या निश्चित है कि अगले शुक्रवार 17, 12 और 15 दुपहर और 15 को सयुक्त राज्य अमेरिका से रोश्णी, व के लिए एक और विपणन अभियान का एक और प्रक्षेपन होगा, जिसे भी प्रसारित किया जाएगा, O-N-D-E-P-A-S-S-I-V-E का यूट्यूब चैनल और संभवतह O-Connect पर भी, आब काट के माध्यम से सदस्यता भुक्तान के बारे में जानकारी, इस समय O-Connect की सदस्यत के लिए भुक्तान को प्रभावित करना संभव है, O-Connect पैकेज, क्रिप्टो, मुद्राओं के माध्यम से, काट के माध्यम से भुक्तान को धीरे-धीरे, स्केलेबल तरीके से, दैनिक आधार पर अनुमती दी जाएगी, आधार पर अधिक भुक्तान की अनुमती दी जा र कंपनी केवल एक भुक्तान प्रोसेसर का उप्योग नहीं करने का निर्मय लिया गया, बलकि एक आधिक भुक्तान प्रोसेसर का उप्योग करने का निर्मय लिया गया, केवल इस तरह से भुक्तान के मामले में कंपनी की जरूरतों को पूरा करना संभव है, लोगों की इसलिए हमेशा अधिक से अधिक असीमित बिंदू तक पहुँचने तक। चाहे वो सामान्य ग्रहक हो, कार्ट से भुकतान करने का प्रयास करें, यदि आप क्रिप्टो करेंसी से भुकतान करना चाहते हैं तो यह संभव है, यह 100% काम कर रहा है, लेकिन यदि आप डैबिट या क्रेडिट कार्ट से भुकतान करना चाहते हैं, तो कई बार प्रयास करत तक पहुँच जाएंगे कई भुकतान प्रोसेसर जिन्हें कमपनी जोड रही है अब निकासी के लिए भुकतान के संबंध में इसलिए जो निकासी वर्तमान में लंबित हैं चाहे वे क्रिप्टो करेंसी हो या बैंकों से निकासी मुझे लगता है कि इसका भी पूरी तरह से समाधान हो जाएगा सभी लंबित भुकतान दो तीन सब्ताह में कर दिये जाएंगे इसलिए लंबित क्रिप्टो करेंसी और बैंकों दोनों को अधिक तम दो तीन सब्ताह में भुकतान किया जाएगा इसलिए उन लोगों के लिए जिनके भुकतान सितमबर, अक्टूबर अब भी नवंबर में अनुरोध किये गए थे, उन्हें दो या तीन सप्ताह में किया जाएगा। प्रचारित करने जा रही है और यह सबसे बड़ी उपलब्धी है, सबसे बड़ी घोशना है जो कमपनी ने आज तक वर्षो में की है। कि शुक्रवार को बुर्च खलीफा पर हमारा प्रकाश प्रक्षेपन होगा। कुछ देर पहले मैंने जो कहा था उसके विपरीत, मुझे नहीं लगता कि यह सईुक्त राज्य अमेरिका में दोपहर सवा बारा बजे है। ये दोपहर बारा बच के पचास मिनट बजे है, मुझे लगता है, सयुक्त राज्य अमेरिका के समय के बाद, उस समय इसकी घोशना की जाएगी। ठीक है, सभी को एक बड़ा आलिगन और अगले संदेश में मिलते हैं। Please subscribe, like and share this video with the ones you love. Thanks for watching our videos. Important message now updated in English. We are in it to win it dear all founders. Have a good day. Hello friends, good evening, the presence of heaven Ashmufare at live ONU Pass of 360, which took place today, November 15, 2023. One of the main focuses was the launch of the new version of the OConnect conference platform, with multiple new features, the one that stands out the most, be it you can broadcast live conferences via YouTube, you can broadcast the conference and share that broadcast via YouTube, very simple, just connect, associate with a Google account and choose one of the available accounts. It was previously announced by Mr. Mofire that we will have multiple options for multiple YouTube and Google accounts. Initially, we will only be able to transmit to one, which is already quite good, but in the near future we will have the possibility of transmitting to multiple. This was really an important launch. It is now available for use by all of us, only for those who purchased the OConnect paid plan. It is not available for the free 14-day trial version, only after people subscribe to the OConnect package. OConnect now and in the future. In addition, there are other features that were clearly visible during the transmission, including broadcasting and the way the screen is made available, allowing the number of participants on the screen, the number of participants is much better distributed across the screen, we can opt for focus on the participant who is speaking. Therefore, there are a serious number of new features that are clearly visible and can now be used by all of us. This was expected to happen last week. Until Wednesday last week, but they were launched today, it was supposed to be on the 8th, It was on the 15th, Wednesday, and a lot of work has been done by the company's technical staff. Ascom Farad later revealed that next Friday, November 17th, in two days, around 12.15pm, United States time, therefore around 5.30 in the afternoon, 5.15 in the afternoon, Portugal, a light show will be broadcast through the Burj Khalifa, in Dubai, Therefore, there could also be a conference after this light projection on the Burj Khalifa, but it is not 100% certain, the light projection could also be done by Okonnect, let's wait for more information, but what is certain is that there will then be another projection of lights, marketing, another marketing campaign for the company, next Friday. The 17th, 12th and 15th, noon and 15th, hours from the United States of America, which will also be broadcast on O-N-D-E-P-A-S-S-I-V-E's YouTube channel, and probably also on Okonnect. Now, information regarding subscription payments via card, At this time it is possible to affect payments to subscribe to Okonnect, the Okonnect package, via crypto, currencies, payments via card will be allowed little by little, in a scalable way, on a daily basis being allowed more payments, they decided, because it is completely impossible, taking into account the volume of payments that the company had and which was not supported by the first companies that the company requested, and recreated the services of these companies, the company decided not to use only a payment processor, but multiple ones, only. In this way is it possible to meet the company's needs in terms of payments, in terms of covering people's needs, the high number of payments that the company was subject to in the first few months. So, the company decided to use multiple payment processors and this will happen in increasing numbers, from now on, little by little, therefore always more and more, until reaching an unlimited point. They say that it is not possible to make unlimited payments just using one processor, it will have to be done in a dynamic way and using several payment processors and that is what will end up happening, always growing, they believe that in a few weeks, two more weeks or less, they can reach an unlimited number of payments, so what we advise people is, whoever wants to make the subscription. Payment, be it a founder, be it a normal customer, try to make the payment with cards, if you want to make the payment with cryptocurrencies it's possible, it's working 100%, but if you want to pay with a debit or credit card, keep trying multiple times, because there will come a time when the number of errors after payment will decrease to such an that it will no longer exist for complete. Therefore, in the coming weeks we will reach an unlimited number of payments allowed by processors, multiple payment processors that the company is adding. Now, in relation to payments for withdrawals, therefore withdrawals that are currently pending, whether they are cryptocurrencies or withdrawals to banks, I think this will be completely resolved too. All payments that are pending will be made in 2-3 weeks, so in a maximum of 2-3 weeks payments will be made both to cryptocurrencies that are pending, and to banks, so for those people who have payments that were requested in September, October, or even now in November, they will be made in 2-3 weeks, okay? After all pending payments in crypto and banks have been made, the company will be able to then make weekly payments normally and more quickly. Then Bus also says that if everything goes well, if there are no further complications, that by the end of this month, at the latest in the first week of December, he will be in a position to announce the bomb, okay? And the bomb is nothing more or less than something that the company is going to publicize and it is the biggest reach, the biggest announcement that the company has made to date, in years. Therefore, to date, the company has already achieved very high objectives, such as the metro station in Dubai, the building in Hyderabad, but the bottom line is that what will be announced later in the first week of December is really something very impactful and will surpass everything that has been announced by the company to date. Okay, friends, this was the important news today. Remember that on Friday we will have a light projection on the Burj Khalifa. Contrary to what I said a moment ago, I don't think it's at 12.15pm in the United States, it's at 12.50pm, I think, United States time, later that will be announced at the time. Okay, a big hug to everyone. And see you in the next message. Please subscribe, like, and share with the ones you love. Thanks for watching our videos. Thank you. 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 Thank you.